तो welcome dear students, Brilliant Knowledge के यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज की इस वीडियो में हमारे सामने क्वेश्चन क्या है, आइए इसको पहले देख लेते हैं। प्रश्न है, बिहार में पाए जाने वाले खनिजों का वर्गीकृत कर। खनिजों को क्या वर्गीकृत मतलब, वर्गीकृत कर मतलब उससे बांट कर कि खनिज के कितने प्रकार हो सकते हैं, जैसा कि आपका बुक में है। और आगे बोला कि किसी एक वर्ग के खनिज का वितरण, वितरण मतलब वो खनिज कहाँ कहाँ पाया जाता है, एवं उपयोगिता और खनिज के क्या उपयोगिता है, इसको लिखना है। तो चलिए सबसे पहले हम देख लेते हैं कि खनिज का वर्गीकरण कितने भागों में किया गया है और किसी एक के बारे में हमको वर्णन करना है, उसका वितरण और उपयोगिता बताना है। तो आइए उत्तर में देख लेते हैं। देखिए उत्तर में, बिहार राज्य में पाए जाने वाले खनिजों को दो वर्गों में वर्गीकृत किया गया है, बांटा गया है। पहला नंबर में है धात्विक खनिज। धात्विक का मतलब होता है धातु का। ऐसे खनिज से क्या मिलेंगे? धातु मिलेंगे। इससे गलाने पर, इससे क्या करने पर, गलाने पर, पिघलाने पर धातु प्राप्त होता है। क्या प्राप्त होता है? धातु। और अधात्विक खनिज को देखिए, अधात्विक नाम ही है, अधात्विक मतलब इससे धातु नहीं मिलेगा, इसे गलाने पर धातु प्राप्त नहीं होता है। समझ गया बात को। अब आगे चलेंगे, हमें क्या बोला है कि इन दोनों में से किसी एक के वितरण और उपयोग पर प्रकाश डालना है, यानी बताना है। तो आइए हम लोग धात्विक खनिज के वितरण और इसके उपयोग को हम लोग बता देते हैं। सबसे पहले धात्विक खनिज के वितरण को बताएंगे कि ये कहाँ कहाँ पाया जाता है। देखिए धात्विक खनिज के वितरण, इसको ध्यान से देखिए। यहाँ, यहाँ मतलब बिहार में धात्विक खनिज के अंतर्गत बॉक्साइट, मैग्नेटाइट और सोना अयस्क आते हैं। कौन कौन सा अयस्क आते हैं? बॉक्साइट, मैग्नेटाइट और सोना अयस्क आते हैं। एक नया वर्ड आया अयस्क। अयस्क क्या होता है? देखिए, जब हम किसी भी चीज को जमीन के अंदर से निकालते हैं तो वो गंदे रूप में होता है और उसका सफाई उफाई करके तब उससे सोना निकलता है, लोहा निकलता है और सब और सब धातु निकलता है। तो वही जमीन से जो गंदे रूप में निकलता है उसी को हम लोग अयस्क बोलेंगे। इस अयस्क से ही सोना निकलेगा और भी कोई धातु निकलता है। तो अयस्क गंदे रूप में होता है, इसी से धातु निकलता है। ठीक है, तो आगे देखिए, अब हम लोग बता देंगे कि बॉक्साइट कहाँ मिलता है। तो बॉक्साइट बॉक्साइट गया, जमुई और बांका जिले में मिलता है। ये तीन जिला में बॉक्साइट मिलता है। अगर हम दूसरा मैग्नेटाइट की बात करें तो मैग्नेटाइट बिहार के पहाड़ी क्षेत्रों में मिलता है, यानी बिहार का जो पहाड़ी क्षेत्र में, जिस एरिया में पहाड़ है उसी क्षेत्र में मिलता है। अब आगे चलते हैं, सोना के बारे में भी बता देते हैं।
देखिए सोना के बारे में, ये काफ़ी अल्प मात्रा में, अल्प मात्रा मतलब काफ़ी थोड़े ही मात्रा में, ज़्यादा नहीं पाया जाता है, अल्प मात्रा में दक्षिण बिहार के नदियों के बालू में मिलता है। यानी दक्षिण बिहार, बिहार दक्षिण बिहार का मतलब पूरे बिहार का जो दक्षिण साइड का जो जिला है उसको दक्षिणी बिहार बोलेंगे। तो वहीं जो नदियां हैं उसी के बालू में, उसी के रेत में जो है सोना मिलता है। आगे देखिए, झारखंड से अलग होने पर अधिकांश खनिज झारखंड में चला गया है। यानी बिहार से झारखंड अलग हो चुका है। पहले बिहार और झारखंड मिलकर के एक ही राज्य था, बिहार था। अब झारखंड जो अलग हो गया है तो अधिकांश जो खनिज जो है, जो खनिज जो मिलता था वो जगह झारखंड में चला गया है। ठीक है, अब आगे बढ़ेंगे और धात्विक खनिज के उपयोगिता को भी देख लेंगे। तो यहाँ पे देखिए धात्विक खनिज के उपयोग, इसका क्या उपयोगिता है। देखिए इसका उपयोग बर्तन, किसका, धात्विक खनिज का मतलब यह हुआ कि धातु का, धात्विक खनिज से धातु निकलता है और धातु का उपयोग हम किस रूप में करते हैं, बहुत सारे उपयोग में करते हैं धातु, धातु, धात्विक खनिज का। जैसे बर्तन बना, बर्तन किसका होता है, धातु का ही होता है। तो बर्तन, मशीन एवं इसके पुर्जे, इलेक्ट्रॉनिक उपकरण, सिक्का, यानी आपका जो सिक्का होता है ना, जो उसको पैसा बोलते हैं, वो आपका धातु का ही होता है। आभूषण, आभूषण का मतलब होता है साज सज्जा का जो लड़कियों का सामान होता है वो। बिजली के तार, बिजली के तार भी हम लोग किसके धातु के बनाते हैं। साज सज्जा के सामान, बहुत सारा घर में साज सज्जा के सामान धातु के ही होते हैं। आदि बनाने में, आदि बनाने में किया जाता है। यानी धात्विक खनिज का उपयोग इन सारे चीज़ को बनाने में किया जाता है। तो यहाँ पे ये वीडियो समाप्त होता है। मैं उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको समझ में आई होगी। धन्यवाद।